Gulbarga शहर के ताजनगर मुस्लिम संघ में मौजूद Ayesha Polyclinic and Hijama Centre में फिर एक बार पचास परसेंट discount ऑफर रखा जा रहा है। जैसे कि आप जानते हैं, कुछ दिन पहले बिग बॉस सीजन सत्रह के फाइनलिस्ट अचानक भयानक अरुण माशेट्टी डॉक्टर बदरुल इस्लाम के जरिए हिजामा करवाने Gulbarga आए थे और इनके विजिट पर तेरह और चौदह अक्टूबर को फुल बॉडी सेशन पर पचास परसेंट discount ऑफर का ऐलान किया गया था। कई लोगों ने इस ऑफर के चलते तेरह और चौदह अक्टूबर को हिजामा करवाया, पर दीगर बहुत सारे लोग वक्त की कमी के चलते हिजामा नहीं कर पाए हैं। On public demand doctor Badrul Islam ने फिर एक बार खासकर इस महीने की सुन्ना डेट्स पर पचास परसेंट discount का ऐलान किया है। हर महीने चांद की सत्रह, उन्नीस और इक्कीस तारीख को हिजामा करवाना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है और मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज हिजामा के जरिए किया जा सकता है। इस महीने बीस, बाईस और चौबीस अक्टूबर को बाद नमाज मगरिब सुन्ना डेट शुरू हो रही है। आप पचास परसेंट discount के साथ हिजामा करवाकर रूहानी और जिस्मानी बीमारियों से निजात हासिल कर सकते हैं। डॉक्टर बदरुल इस्लाम ने तमाम डिटेल बताते हुए कहा, हिजामा और हर्बल मेडिकेशन में आपको इनके यहाँ full body session, stamina kit for male, P C O S kit for female, infertility kit, piles matrix kit, nerve disorder kit, hairfall kit और रेनाल स्टोन किट के अलावा सर्वाइकल पेन, जॉइंट पेन, नसों में दर्द, sexual problem, back pain, migraine, acidity और कई मुख्तलिफ बीमारियों का इलाज आप पचास परसेंट discount के साथ हासिल कर सकते हैं। और ख़ासकर यहाँ ख़वातीन के लिए फीमेल हिजामा थेरेपिस्ट भी अवेलेबल हैं। अगर आप भी हिजामा के जरिए फ़ायदा हासिल करना चाहते हैं तो ज़रूर Gulbarga शहर के मुस्लिम संघ ताजनगर में मौजूद Ayesha Polyclinic and Hijama Centre को विजिट कर सकते हैं। और विजिट करने से पहले स्क्रीन पर दिए नंबर पर कांटेक्ट कर अपॉइंटमेंट लेना ना भूलें। मज़ीद तफसीलात के लिए आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें।
Everyone, welcome to the Ayesha Polyclinic and Hijama Center. Myself Doctor Badrul Islam, Hijama expert and herbal consultant. जिस तरह से आप लोग जानते हैं कि जो है ना हिजामा जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपना इलाज जो है हिजामा से करवाएं और हिजामा से जो है ना मौत के अलावा हर बीमारी की शिफा जो है नी अल्हम्दुलिल्लाह मिलेगी। तो जैसे आप लोग जानते हैं कि जो है ना रिसेंटली हमारे पास अचानक भयानक अरुण माशेट्टी आए थे हमारे पास हिजामा के लिए, तो वो आ, बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स आया। तो उसी को देखते हुए उन्होंने जो है ना एक ऑफर अनाउंस किया था कि फिफ्टी परसेंट ऑफ रहेंगे थर्टींथ और फोर्टीन्थ के दिन, मतलब संडे और मंडे दो दिन। तो इन दो दिनों में जो है ना बहुत जो है ना बहुत लोग आए थे हिजामा के लिए और बहुत लोग हिजामा नहीं करवा सके, दो दिन ही रखे थे हम लोग ऑफर उस वजह से। तो इसी को जो है ना जो लोग नहीं करवाए हैं हिजामा और जो लोग फ्रेश आना रहे हैं हिजामा के लिए और जिनके फॉलोअर्स बाकी है, हम सेम ऑफर को fifty percent off on full body sessions and fifty percent off on herbal medications हम लोग फॉलो कर रहे हैं अपकमिंग अक्टूबर के सुन्ना डेट्स में। तो आपका बहुत ही बढ़िया चांस है इस बार इंशाल्लाह। तो जो है ना जो लोग हिजामा करवाना चाह रहे हैं, अक्टूबर के सुन्ना डेट्स आ रहे हैं, हिजामा के सुन्ना डेट्स आ रहे हैं। ट्वेंटी संडे नाइट जो है फर्स्ट सुन्ना डेट रहेगी बाद मगरिब के, और second Sunnah date that is on the twenty second October Tuesday night second Sunnah होगी और लास्ट सुन्ना डेट, थर्ड सुन्ना डेट जो है ना थर्सडे की नाइट में थर्ड सुन्ना डेट स्टार्ट होगी। इन सुन्ना डेट्स पे सेम ऑफर हम लोगों ने अप्लाई किया है, that is fifty percent discount on full body sessions, fifty percent discount on herbal medications. So ये जो है ना हमारे हर्बल जो है ना मेडिकेशंस हैं और जो है ना जिन लोगों को हर्बल मेडिकेशन से फायदा उठाना है, जो लोग पाइल से गुजर रहे हैं, बैक पेन है, सेक्सुअल डिसऑर्डर्स है, इनफर्टिलिटी है, तो आप लोग जो है हमारे इन हर्बल मेडिकेशंस का बहुत फायदा उठा सकते हैं। सो, जो इन सुन्ना डेट्स में जो टाइमिंग रहेगा वो है बाद नमाज मगरिब, that is from the seven P M till ten P M, Sunday night, Tuesday night और थर्सडे नाइट, तीन डेट्स पर रहेगा। जिन जो लोग भी जिन लोगों को भी जो है ना सर के बाल से लेके पैर तक कुछ भी शिकायत है, जैसे कि माइग्रेन हो गया, साइनसाइटिस, हेयर फॉल, सोरियासिस और बैक पेन और जो है ना एसिडिटी के इश्यूज हैं, इंटेस्टाइनल इश्यूज हैं और जो है किडनी स्टोन्स है और पाइल्स है, स्कियाटिका है या फिर जो है ना स्पॉन्डिलोसिस के केसेस है, डिस्क बल्ज है, कुछ भी है, आप अल्हम्दुलिल्लाह और इंशाअल्लाह जो है ना हिजामा से अपना इलाज करवाएं तो इंशाअल्लाह ताला आपको जो है ना पूरी शिफा मिलेगी। और उसके बाद जैसे ही हिजामा हो जाएगा, डिटॉक्स हो जाएगी आपकी बॉडी, आप हमारे हर्बल मेडिकेशंस का इस्तेमाल कीजिए, जल्द से जल्द जो है ना आप पे एक्ट करेगा। और जो फीमेल्स जिनको जो है ना पीसीओडी है, जिनको पीसीओडी इश्यूज है और जो है ना मेंस्ट्रुअल डिस्टर्बेंसेस है, इनफर्टिलिटी इश्यूज है, ऐसे कुछ भी केसेस है फीमेल्स में, वो लोग आके हमारे पास हिजामा करवा सकते हैं। फीमेल हिजामा थेरेपिस्ट हमारे पास अवेलेबल है और आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो है हमारे पास हॉर्न कपिंग है, हमारे पास जो है ना बैम्बू कपिंग है और जो है ना डिफरेंट कपिंग्स है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ कपिंग्स हम लोग करते हैं पेशेंट के जो है ना मर्ज को देखते हुए, तो कहीं लोग फायदा उठा रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ऑन डिमांड हम लोगों ने इस बार अपकमिंग जो सुन्ना डेट है हिजामा की अक्टूबर के twentieth Sunday night, twenty second Tuesday night and last twenty fourth that is on the Thursday night, इन तीन दिनों का आप ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाएं। इन तीन दिनों में आप लोग हिजामा करवाएं। इस वीडियो को आप लोग ज्यादा से ज्यादा जो है ना शेयर करें और this is the video you have to share the most इंशाअल्लाह। और जो कोई भी आना चाह रहे हैं प्रेयर अपॉइंटमेंट्स ले लें। एड्रेस जो है मेरा clinic and Hijama centre, Taj Nagar, Muslim Sangh, opposite to the Arman hotel, Gulbarga. Okay, मेरा जो नंबर है triple eight four eight three nine six eight nine three one zero four two six nine four है। मेरा इंस्टा आईडी जो है डॉक्टर बदर हिजामा एक्सपर्ट है। आ, आप लोग जो है ना इस आईडी पे जाइए, इस आईडी पे जाके आप पूरे मेरे पूरे पोस्ट आप लोग देख सकते हैं इंशाअल्लाह। आईडी जो है ना आपको दिखाई गई है स्टार्टिंग वीडियो के स्टार्टिंग में। आप लोग जो है ना जो भी आपके डीएम करना चाह रहे हैं करिए, रिपोर्ट्स भेजना चाह रहे हैं भेजिए व्हाट्सएप पे या फिर इंस्टा पे, इंशाअल्लाह आपको पूरा रिप्लाई मिलेगा और प्रेयर अपॉइंटमेंट आप लोग जरूर लें।